नमस्कार दोस्तों, मैं ashwani_pandey, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। हाल ही में क्या हुआ कि जो Stockholm international peace research institute है उसने एक डेटा जारी किया है ऑल ओवर वर्ल्ड के बारे में कि कौन सा देश सबसे ज़्यादा हथियार खरीद रहा है, कौन सा देश सबसे ज़्यादा हथियार बेच रहा है। इसमें देखा जाए तो Russia काफ़ी टॉप पे था और USA बेचने के मामले में, लेकिन खरीदने के मामले में india अभी टॉप पर है। और ये आज से नहीं है, बहुत सालों से india लगातार टॉप पे ही है। तो इस वजह से इस साल भी india टॉप पे रहा और इसको फॉलो कर रहा था सऊदी अरबिया जो सेकेंड नंबर पे था। अब india ने टोटल जितना दुनिया भर में हथियार बिका 2018 से लेकर 2022 के बीच में, उसमें उस सारे परसेंट में से 11% अकेले india ने खरीदा है और उसके बाद में फिर सऊदी अरबिया india के पीछे था और इसके अलावा और दुनिया भर की अन्य कंट्रीज थी जो india के नीचे ही थी। यानी India one of the largest importer था आर्म एमुनेशन का 2018 से 2022 के बीच में। और ये पोजीशन india का हमेशा से रहा है उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2022 तक। लगातार 30 सालों से india विश्व का सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट इंपोर्टर हथियारों का बना हुआ है। ऐसे ही आप इस बात का अनुमान लगा सकते हैं कि india की गवर्नमेंट या india की सेना कितना हथियार खरीदती है। और ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि india का जो China और Pakistan के साथ में टेंशन है। अब इन सब में हथियार प्रोवाइड करवाने में जिन लोगों से हमने इंपोर्ट कराया उसमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन देखने को मिला है। इवेंचुअली india में भी हथियार बनने शुरू हो गए। एक और अच्छी न्यूज़ ये है कि जो म्यांमार को हथियार बेचे गए हैं दुनिया भर से, उसमें से अगर देखा जाए तो एक नंबर पे Russia था, दो नंबर पे China था और तीन नंबर पर india था। टोटल हथियार जो खरीदा म्यांमार ने उसमें से 11% india से उसने खरीदा था और एक नंबर पे तो ओबियसली Russia था ही। लेकिन अगर टोटल india कितना हथियार खरीदता था हर साल उस हिसाब से देखा जाए तो इसमें अपने आप में ये 11% कम था। फॉर द एग्जाम्पल के लिए अगर मान लो कि 100 करोड़ का कोई हथियार india खरीदता था तो वो नवासी करोड़ का ही india ने खरीदा, 11% कम था। लेकिन ओवरऑल वर्ल्ड भर में 11% सारे वर्ल्ड के हथियारों का अकेले इंपोर्ट किया india ने। इस वजह से India one of the top पे था और ये उन्नीस सौ तिरानबे से इस पोजीशन को होल्ड करता है india. अब इसमें देखा जाए कि india को किन देशों ने सबसे ज़्यादा हथियार दिया है तो इससे ये भी पता चलता है कि किस किन कंट्री पर हम ज़्यादा बिलीव करते हैं या किन कंट्री को हम अपने ज़्यादा क्लोज देखते हैं, क्योंकि ये एक अच्छा तरीका होता है पता करने का, क्योंकि हम जिस पे भरोसा करेंगे उसी से हथियार खरीदेंगे। पहले क्या था, चौंसठ परसेंट हथियार india Russia से मंगाता था 2013 से 17 का डाटा देखा जाए, लेकिन 2018 से 22 का डाटा देखा जाए तो अब चौंसठ परसेंट india नहीं मंगाता है, सिर्फ पैंतालीस परसेंट मंगाता है और इकतीस परसेंट हथियार 18 से 22 के बीच में फ्रांस ने दिया india को और 11 परसेंट USA ने india को हथियार बेचा है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लो कि 100 करोड़ का हथियार india ने खरीदा तो उसमें से 45 करोड़ का Russia से खरीदा, 31 करोड़ का फ्रांस से खरीदा, 11 करोड़ का USA से खरीदा और इसके अलावा इजराइल और साउथ अफ्रीका हैं और साउथ कोरिया भी है। ओवरऑल आप इसको इस हिसाब से भी देख सकते हो कि 2013 से 2017 वाला जब डाटा देखोगे तो ये पता चलता है कि india ज़्यादा डिपेंड था Russia के ऊपर, लेकिन अब india ने डाइवर्सिफाई कर दिया है। 2018 से 2022 वाला देखोगे तो सिर्फ 45% रह गया है। india खरीदना शुरू कर चुका है फ्रांस से। अब फ्रांस से क्या india ने खरीदा था हाल ही में, तो सबमरीन 4 खरीदी है। इसके अलावा बासठ कम्बोट एयरक्राफ्ट खरीदे हैं और सबमरीन तो खरीद ही रहा है। और ये इतना ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, चार सौ नवासी परसेंट इंक्रीज हुआ है 2013 से 2017 का कंपैरिजन किया जाए 2018 से 2022 का तो तो काफ़ी ज़्यादा बूम आया है india और फ्रांस के हथियार इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में। इसी वजह से आप देखते भी होंगे कि इमैनुअल मैक्रोन जब भी मोदी जी से मिलते हैं तो बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं। और ओबियसली फ्रांस में india के लिए इतना ज़्यादा गुडविल इसीलिए है क्योंकि उनका बहुत सारा जो बिजनेस है वो india से जुड़ा हुआ है। फॉर द एग्जांपल के लिए जो टाटा india एयरलाइंस है उसने अभी बहुत सारा जो एयरक्राफ्ट ऑर्डर किया है उसमें से फ्रांस और इंग्लैंड और इसके साथ ही साथ में अमेरिका का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो इस वजह से बिजनेस की वजह से भी ये लोग india को अवॉइड नहीं कर पाते हैं, ना तो कोई सैंक्शंस की बात करता है जब india ना तो यूक्रेन वॉर को वॉर कहता है और ना ही तो Russia को कंडेम करता है इस बात के लिए, तो वो लोग चुप रहते हैं, कुछ नहीं बोलते हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि उनका जो स्वार्थ है वो india के साथ जुड़ा हुआ है। करोड़ों करोड़ों का बिजनेस है india के साथ में, अगर क्रिटिसाइज़ कर दोगे तो ये अपने हाथ से निकल जाएगा। हालांकि पॉजिटिव साइन ये है कि india में भी हथियार बहुत तेज़ी से बनना शुरू हो गए हैं और इस वजह से 11 परसेंट ओवरऑल जो इंपोर्ट था india का वो कम हुआ है पूरे वर्ल्ड से। और इसमें एक रीज़न ये भी है कि india डाइवर्सिफाई करना चाह रहा है अपना इंपोर्ट, इस वजह से बहुत सारी अलग अलग कंपनियों से बातचीत चल रही है जो भी फाइनल लिस्ट नहीं आई है। इस वजह से ये देखा जा रहा है कि जो पिछले साल india ने खरीदा उससे 11 परसेंट कम इस साल खरीदा है, लेकिन ओवरऑल वर्ल्ड में उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर 2022 तक india फर्स्ट पोजीशन पे है हथियार इंपोर्ट करने के मामले में, और इस साल भी 11 परसेंट पूरी दुनिया का हथियार अकेले india ने इंपोर्ट किया है, जितना दुनिया भर में हथियार बिका उसका। Pakistan लगभग में साढ़े तीन परसेंट पे है। और हाँ, Pakistan में क्या हुआ कि पिछले 18 से 22 के बीच में 78 परसेंट हथियार जो Pakistan में आए हैं वो सीधे China से आए हैं।